अध्याय सात स्वतंत्रता धन का उच्चतम रूप है हर सुबह उठने और कहने की क्षमता। मैं आज जो चाहूँ वो कर सकता हूँ। लोग उन्हें खुश करने के लिए अमीर बनना चाहते हैं। खुशी एक जटिल विषय है क्योंकि हर कोई अलग है। लेकिन अगर खुशी में एक आम भाजक है, आनंद का एक सार्वभौमिक ईंधन, यह है कि लोग अपने जीवन को नियंत्रित करना चाहते हैं। आप जो चाहते हैं, जब आप चाहते हैं, जिसके साथ आप चाहते हैं, जब तक आप चाहते हैं, करने की क्षमता अमूल्य है। यह सबसे ज़्यादा डिविडेंड मनी है। एंगस कैंपबेल मिशिगन विश्वविद्यालय में मनोवैज्ञानिक थे। 1910 में जन्मे। उनका शोध एक ऐसे युग के दौरान हुआ जब मनोविज्ञान उन विकारों पर अत्यधिक केंद्रित था जो लोगों को नीचे लाते थे, अवसाद, चिंता, सिजोफ्रेनिया जैसी चीजें। कैंपबेल जानना चाहता था कि लोगों को क्या खुशी मिलती है। उनकी 1981 की पुस्तक the science of wellbeing in America इस ओर इशारा करते हुए शुरू होती है कि लोग आमतौर पर कई मनोवैज्ञानिकों की तुलना में अधिक खुश होते हैं, लेकिन कुछ स्पष्ट रूप से दूसरों की तुलना में बेहतर कर रहे थे। और आप ज़रूरी नहीं कि उन्हें आय या भूगोल या शिक्षा के आधार पर समूहित कर सकें, क्योंकि उनमें से प्रत्येक श्रेणी में इतने सारे लोग कालानुक्रमिक रूप से दुखी होते हैं। खुशी का सबसे शक्तिशाली आम भाजक सरल था। कैंपबेल ने इसे सारांशित किया। किसी के जीवन को नियंत्रित करने की एक मजबूत भावना हमारे द्वारा विचार की गई जीवन की किसी भी वस्तुगत स्थिति की तुलना में भलाई की सकारात्मक भावनाओं का एक अधिक भरोसेमंद भविष्यवक्ता है। आपके वेतन से अधिक, आपके घर के आकार से अधिक से अधिक आपकी नौकरी की प्रतिष्ठा। आप जो चाहते हैं, जब आप चाहते हैं, उन लोगों के साथ जो आप चाहते हैं, उस पर नियंत्रण सबसे व्यापक जीवनशैली चर है जो लोगों को खुश करता है। पैसे का सबसे बड़ा आंतरिक मूल्य, और इसे अतिरंजित नहीं किया जा सकता है, यह आपको अपने समय पर नियंत्रण देने की क्षमता है। थोड़ा थोड़ा करके स्वतंत्रता और स्वायत्तता का एक स्तर प्राप्त करने के लिए जो अव्ययित संपत्ति से आता है, जो आपको इस बात पर अधिक नियंत्रण देता है कि आप क्या कर सकते हैं और कब कर सकते हैं। धन की एक छोटी राशि का अर्थ है बैंक को तोड़े बिना बीमार होने पर कुछ दिनों के काम से छुट्टी लेने की क्षमता। यदि आपके पास यह क्षमता नहीं है तो उस क्षमता को प्राप्त करना बहुत बड़ा है।
थोड़ा और अधिक मतलब है कि आप एक अच्छी नौकरी के लिए इंतजार कर रहे हैं। जब आप पहली बार पाते हैं तो आपको नौकरी से निकाल दिया जाता है। यह जीवन बदलने वाला हो सकता है। छह महीने के आपातकालीन खर्चों का मतलब है कि आप अपने बॉस से न डरें, क्योंकि आप जानते हैं कि अगर आपको नई नौकरी खोजने के लिए कुछ समय निकालना पड़े तो आप बर्बाद नहीं होंगे। मोर स्टिल का मतलब कम वेतन लेकिन लचीले घंटों के साथ नौकरी लेने की क्षमता है। शायद एक छोटा आवागमन वाला, या आप इसके लिए भुगतान कैसे करेंगे, इस बारे में चिंता करने के अतिरिक्त बोझ के बिना एक चिकित्सा आपात स्थिति से निपटने में सक्षम होना। फिर जब आपकी आवश्यकता होती है, तब के बजाय जब आप चाहते हैं तो सेवानिवृत्त हो जाते हैं। समय और विकल्पों को खरीदने के लिए अपने पैसे का उपयोग करने से जीवन शैली का लाभ होता है। कुछ विलासिता के सामान प्रतिस्पर्धा कर सकते हैं। कॉलेज के दौरान मैं एक निवेश बैंकर बनना चाहता था। इसका एक ही कारण था, उन्होंने बहुत पैसा कमाया। वो एकमात्र ड्राइव था, और एक मैं सौ प्रतिशत सकारात्मक था। मुझे इसे प्राप्त करने के बाद मुझे खुश कर देगा। मैंने अपने जूनियर वर्ष में लॉस एंजल्स में एक निवेश बैंक में ग्रीष्मकालीन इंटर्नशिप हासिल की और सोचा कि मैंने करियर लॉटरी जीती है। यही सब मैं कभी चाहता था। अपने पहले दिन मुझे एहसास हुआ कि निवेश बैंकर बहुत पैसा क्यों कमाते हैं। वे इंसानों की तुलना में अधिक समय तक और अधिक नियंत्रित घंटे काम करते हैं संभालना। वास्तव में, अधिकांश इसे संभाल नहीं सकते। आधी रात से पहले घर जाना एक विलासिता माना जाता था, और कार्यालय में एक कहावत थी, यदि आप शनिवार को काम पर नहीं आते हैं, तो रविवार को वापस आने की चिंता न करें। नौकरी बौद्धिक रूप से उत्तेजक थी, अच्छा भुगतान किया और मुझे महत्वपूर्ण महसूस कराया। लेकिन मेरे समय का प्रत्येक जागरण मेरे बॉस की मांगों का गुलाम बन गया, जो इसे मेरे जीवन के सबसे दयनीय अनुभवों में से एक में बदलने के लिए पर्याप्त था। यह चार महीने की इंटर्नशिप थी। मैं एक महीने तक चला। इसमें सबसे कठिन बात यह थी कि मुझे काम पसंद था और मैं कड़ी मेहनत करना चाहता था, लेकिन कुछ ऐसा करना जिसे आप एक शेड्यूल पर पसंद करते हैं जिसे आप नियंत्रित नहीं कर सकते हैं, वही महसूस कर सकते हैं जैसे आप कुछ नफरत करते हैं। इस भावना का एक नाम है। मनोवैज्ञानिक इसे प्रतिक्रिया कहते हैं। पेंसिल्वेनिया विश्वविद्यालय के मार्केटिंग प्रोफेसर जोना बजर ने इसे अच्छी तरह से अभिव्यक्त किया। लोग यह महसूस करना पसंद करते हैं कि वे ड्राइवर की सीट पर नियंत्रण में हैं।
जब हम उनसे कुछ करने की कोशिश करते हैं, तो वे खुद को असहाय महसूस करते हैं। यह महसूस करने के बजाय कि उन्होंने चुनाव किया, उन्हें ऐसा लगता है कि हमने इसे उनके लिए बनाया है, इसलिए वे ना कहते हैं या कुछ और करते हैं, तब भी जब वे मूल रूप से साथ जाने में खुश होते। 25 जब आप स्वीकार करते हैं कि वो कथन कितना सत्य है, तो आप महसूस करते हैं कि जीवन के प्रति धन को संरेखित करना जो आपको वो करने देता है जो आप चाहते हैं, जब आप चाहते हैं, जो आप चाहते हैं, जहां आप चाहते हैं, जब तक आप चाहते हैं। अविश्वसनीय वापसी है। एक सफल उद्यमी डेरेक सिवर्स ने एक बार एक मित्र के बारे में लिखा था, जिसने उसे यह कहानी बताने के लिए कहा था कि वो कैसे अमीर हुआ। मेरे पास मिडटाउन मैनहट्टन में 20 डॉलर का भुगतान करने का एक दिन का काम था का प्रति वर्ष न्यूनतम वेतन के बारे में। मैंने कभी बाहर खाना नहीं खाया और कभी टैक्सी नहीं ली। मेरे रहने की लागत लगभग एक हज़ार डॉलर पर माह थी और मैं एक हज़ार आठ सौ डॉलर पर माह कमा रहा था। मैंने इसे दो साल तक किया और बारह हज़ार डॉलर बचाए। मैं बाईस साल का था। एक बार मेरे पास बारह हज़ार डॉलर होने के बाद मैं अपनी नौकरी छोड़ सकता था और पूर्णकालिक संगीतकार बन सकता था। मुझे पता था कि मुझे अपने जीवन यापन की लागत का भुगतान करने के लिए प्रति माह कुछ गिग्स मिल सकते हैं, तो मैं आज़ाद था। मैंने एक महीने बाद अपनी नौकरी छोड़ दी और फिर कभी नौकरी नहीं की। जब मैंने अपने मित्र को यह कहानी सुनाना समाप्त किया तो उसने और मांगा। मैंने कहा नहीं, बस इतना ही। उन्होंने कहा, नहीं, जब आपने अपनी कंपनी बेची तो क्या हुआ? मैंने कहा नहीं, इससे मेरे जीवन में कोई खास फर्क नहीं पड़ा। बैंक में बस इतना पैसा था। अंतर तब हुआ जब मैं बाईस दशमलव दो छह का था। संयुक्त राज्य अमेरिका दुनिया के इतिहास में सबसे अमीर देश है, लेकिन इस बात के बहुत कम प्रमाण हैं कि इसके नागरिक 1950 के दशक की तुलना में आज औसतन अधिक खुश हैं। जब धन और आय बहुत कम थी, यहाँ तक औसत स्तर पर और मुद्रास्फीति के लिए समायोजित। 140 देशों में 150 000 लोगों के 2019 के गैलप पोल में पाया गया कि लगभग 45 प्रतिशत अमेरिकियों ने कहा कि उन्होंने पिछले दिन बहुत चिंता महसूस की थी। 27 वैश्विक औसत उनतालीस प्रतिशत था। 50 प्रतिशत अमेरिकियों ने कहा कि उन्होंने पिछले दिन बहुत तनाव महसूस किया।
बाकी दुनिया के लिए 35 प्रतिशत ने ऐसा ही कहा। यहाँ जो कुछ हुआ है, उसका एक हिस्सा यह है कि हमने अपने बड़े धन का उपयोग बड़ा और बेहतर सामान खरीदने के लिए किया है। लेकिन हमने एक साथ अपने समय पर अधिक नियंत्रण छोड़ दिया है। सबसे अच्छा, वे चीजें एक दूसरे को रद्द कर देती हैं। एक हज़ार नौ सौ पचपन दशमलव दो आठ में मुद्रास्फीति के लिए समायोजित औसत पारिवारिक आय उनतीस हजार डॉलर थी। 2019 में यह बासठ हजार डॉलर से अधिक थी। हमने उस धन का उपयोग 1950 के दशक के अमेरिकी, यहाँ तक एक औसत परिवार के लिए भी शायद ही कल्पनीय जीवन जीने के लिए किया है। औसत अमेरिकी घर 1950 में नौ सौ तिरासी वर्ग फुट से बढ़कर 2018 में 2436 वर्ग फुट हो गया। औसत नए अमेरिकी घर में अब रहने वालों की तुलना में अधिक बाथरूम हैं। हमारी कारें तेज और अधिक कुशल हैं। हमारे टीवी सस्ते और तेज हैं। दूसरी ओर, हमारे समय में जो हुआ है, वो मुश्किल से प्रगति की तरह दिखता है और बहुत से कारणों का उस तरह की नौकरियों से लेना देना है जो अब हम में से अधिक लोगों के पास हैं। जॉन डी. रॉकफेलर अब तक के सबसे सफल व्यवसायियों में से एक थे। वो एक वैरागी भी था, अपना अधिकांश समय अकेले बिताता था। वो शायद ही कभी बोलता था, जानबूझकर खुद को दुर्गम बनाता था और जब आप उसका ध्यान आकर्षित करते थे तो चुप रहते थे। एक रिफाइनरी कर्मचारी जिसे कभी-कभी रॉकफेलर के कान होते थे, ने एक बार टिप्पणी की थी, वो बाकी सभी को बात करने देता है, जबकि वो वापस बैठता है और कुछ नहीं कहता है। बैठकों के दौरान उनकी चुप्पी के बारे में पूछे जाने पर रॉकफेलर अक्सर एक कविता सुनाते थे। एक ओक में एक बुद्धिमान बूढ़ा उल्लू रहता था, जितना उसने देखा उतना ही कम बोला, वो जितना कम बोलता था उतना ही अधिक सुनता था। हम सब उस बुद्धिमान बूढ़े पक्षी की तरह क्यों नहीं हैं? रॉकफेलर अजीब आदमी था, लेकिन उन्होंने कुछ ऐसा निकाला जो अब लाखों श्रमिकों पर लागू होता है। रॉकफेलर का काम कुओं को खोदना, ट्रेनों को लोड करना या बैरल को हिलाना नहीं था। यह सोचना और अच्छे निर्णय लेना था। रॉकफेलर का उत्पाद, उसकी सुपुर्दगी, वो नहीं था जो उसने अपने हाथों से या यहाँ तक अपने शब्दों से भी किया था। यह वही था जो उसने अपने सिर के अंदर निकाला था। इसलिए उन्होंने अपना अधिकांश समय और ऊर्जा यहीं खर्च की। अधिकांश लोगों को खाली समय या फुर्सत के घंटों की तरह लगने वाले दिन में अधिकांश समय चुपचाप बैठने के बावजूद वो लगातार अपने दिमाग में काम कर रहा था, समस्याओं के बारे में सोच रहा था। ये उनके समय में अनोखा था। रॉकफेलर के समय में लगभग सभी कार्यों को अपने हाथों से करने की आवश्यकता थी। अर्थशास्त्री के अनुसार 1870 में 46 प्रतिशत नौकरियाँ कृषि में थीं और 35 प्रतिशत शिल्प या निर्माण में थीं। रॉबर्ट गॉर्डन। कुछ पेशे एक कार्यकर्ता के दिमाग पर निर्भर थे। तुमने नहीं सोचा, आपने बिना किसी रुकावट के मेहनत की और आपका काम दृश्यमान और मूर्त था। आज वो फ्लिप हो गया है। अड़तीस प्रतिशत नौकरियों को अब प्रबंधकों, अधिकारियों और पेशेवरों के रूप में नामित किया गया है। ये निर्णय लेने वाले कार्य हैं। अन्य इकतालीस प्रतिशत सेवा कार्य हैं जो अक्सर आपके विचारों पर उतना ही निर्भर करते हैं जितना कि आपके कार्यों पर। हम में से अधिकतर के पास ऐसी नौकरियाँ हैं जो 1950 के दशक के एक विशिष्ट निर्माण श्रमिक की तुलना में रॉकफेलर के करीब दिखती हैं, जिसका अर्थ है कि हमारे दिन समाप्त नहीं होते हैं जब हम घड़ी को देखते हैं और कारखाने छोड़ते हैं। हम लगातार अपने दिमाग में काम कर रहे हैं, जिसका मतलब है कि ऐसा लगता है कि काम कभी खत्म नहीं होता। यदि आपका काम कारों का निर्माण करना है, तो जब आप असेंबली लाइन पर नहीं होते हैं तो आप बहुत कम कर सकते हैं। आप काम से अलग हो जाते हैं और अपने उपकरण कारखाने में छोड़ देते हैं। लेकिन अगर आपका काम एक मार्केटिंग अभियान बनाना है, एक विचार आधारित और निर्णय कार्य, आपका उपकरण आपका सिर है, जो आपको कभी नहीं छोड़ता है। आप अपने यात्रा के दौरान अपने प्रोजेक्ट के बारे में सोच रहे होंगे, जब आप रात का खाना बना रहे होंगे, जब आप अपने बच्चों को सुलाएँगे, और जब आप सुबह तीन बजे तनाव में होंगे। आप 1950 की तुलना में कम घंटों के लिए घड़ी पर हो सकते हैं, लेकिन ऐसा लगता है कि आप 24 बटा सात काम कर रहे हैं। अटलांटिक के डेरेक थॉम्सन ने एक बार इसे इस तरह वर्णित किया था, यदि 21वीं सदी का ऑपरेटिंग उपकरण एक पोर्टेबल डिवाइस है, तो इसका मतलब है कि आधुनिक कारखाना बिल्कुल भी जगह नहीं है, दिन ही है। कंप्यूटर युग ने कार्यालय से उत्पादकता के साधनों को मुक्त कर दिया है। अधिकांश ज्ञान कार्यकर्ता, जिनके लैपटॉप और smartphone portable all purpose media making machine हैं, सैद्धांतिक रूप से दोपहर दो बजे के रूप में उत्पादक हो सकते हैं। मुख्य कार्यालय में दोपहर दो बजे टोक्यो वेवर्क में या आधी रात को सोफे पर, उनतीस पिछली पीढ़ियों की तुलना में।
आपके समय पर नियंत्रण कम हो गया है। और चूंकि आपके समय को नियंत्रित करना एक ऐसा महत्वपूर्ण खुशी प्रभावक है, इसलिए हमें आश्चर्य नहीं होना चाहिए कि लोग ज़्यादा खुश नहीं हैं, भले ही हम हैं, औसत। पहले से कहीं ज़्यादा अमीर। हम इसके बारे में क्या करते हैं? इसे हल करना कोई आसान समस्या नहीं है, क्योंकि हर कोई अलग होता है। पहला कदम केवल यह स्वीकार करना है कि क्या करता है और क्या नहीं। लगभग सभी को खुश करता है। जीरोंटोलॉजिस्ट कार्ल पिल्मर ने अपनी पुस्तक 30 लेसन फॉर लिविंग में 1000 बुजुर्ग अमेरिकियों का साक्षात्कार लिया, जो जीवन के दशकों के अनुभव से सीखे गए सबसे महत्वपूर्ण सबक की तलाश में थे। उन्होंने लिखा है, किसी ने नहीं, हजारों में से एक भी व्यक्ति ने नहीं कहा कि खुश रहने के लिए आपको अपनी मनचाही चीजों को खरीदने के लिए पैसे कमाने के लिए जितना हो सके उतना मेहनत करने की कोशिश करनी चाहिए। किसी ने नहीं, एक भी व्यक्ति नहीं, ने कहा कि कम से कम उतना ही धनवान होना महत्वपूर्ण है जितना कि आपके आसपास के लोग। और यदि आपके पास इससे अधिक है तो यह वास्तविक सफलता है। किसी एक व्यक्ति ने नहीं, किसी ने नहीं कहा कि आपको अपनी वांछित भविष्य की कमाई शक्ति के आधार पर अपना काम चुनना चाहिए। उन्होंने गुणवत्तापूर्ण मित्रता, अपने से बड़ी किसी चीज का हिस्सा होने और अपने बच्चों के साथ गुणवत्तापूर्ण असंरचित समय बिताने जैसी चीजों को महत्व दिया। आपके बच्चे आपके पैसे या आपका पैसा क्या खरीदता है, कहीं भी उतना नहीं चाहते जितना वे आपको चाहते हैं। विशेष रूप से वे आपको उनके साथ चाहते हैं, पिल्मर लिखते हैं। इसे उन लोगों से लें जो हर चीज से गुजरे हैं। अपने समय को नियंत्रित करना सबसे अधिक लाभांश का भुगतान करता है। अब, सबसे कम लाभांश वाले पैसे में से एक पर एक छोटा अध्याय।